हेलो स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में आज मैं आपको हेर मास्क पता रहे हूं इसके लिए मैंने दो पैकेट मेहंदी लिए है एक्चली मेरे हैर ठोड़े से थिक है तो मैंने दो बैकेट लिया हुआ है 10 रुपीज का पैकेट है नेहा मेहदी आपके बाल अगर ज्यादा लें नहीं है तो आप एक पैकेट ही ले सकते हैं मेहदी से एक अच्छा सा कलर आता है मारे बालों में और साइन बेचे जिक हैं इसके साथ मैं शीका काई पाउडर कूश कर रहे हैं यह देखिए शीका काई पाउडर है यह मार्केट में इसली अवेलिभल महुंस एता हैं ए मिद सीका काई पाउडर के बहुत सारे पायदें है मेरे बालों के लिए एक्दम बहुत ही अच्छी चीजी है क्या बता हुआ स्क्रजट बहुत ही अच्छा है और ट्रै अकर यह सिर्फ दही के साथ भी मिल तो तीन बार यूज कर सकते हैं, तीन भागों में डिवाइट कर लिए, तीन बार यूज कर सकते हैं, अन्दाज अगर लें तो फोर स्पून पाउडर एक बार लें, इसके साथ मैंने अलोवेरा जेल की 2 स्पून डाला हुआ है, इसमें, आपके पास अगर फ्रेस लीव विटमिन E के कैप्सुल भी इस मिक्स्चर में एड़ किये हैं, विटमिन E हमारे स्केन, हैर सभी के लिए बहुत अच्छा इंडीडिया हैं, मैंने एक हाफ रॉल अफ खटा दही लिया हुआ है, जो दही खटा वाला दही बता है, जिससे कड़ी वगारा बनती है, उस दही क करना इसके लिए, क्रीम वाला दही मत यूज करिए इस टेक्च्चर को जदा रनी नहीं बनाना है, थोड़ा सा ही क्रीमी टेक्च्चर रखना है आपको, इसमें आप हलका सा वाटर वाटर वे अट कर लिए, जैसे आपको चाहिए, देख रहा हैं कि अब यह टेक्च्चर मि इसमें धीर धीर वाटर एट करूंगी और इसको मिक्स करते वे जाऊंगी, अगर आपने इसको बहुत ज्यादा रनी बना दिया तो यह आपको जितना टाइम भी आप लागाएंगी तपकता रहेगा इसे पाने को बनाने के बाद पंदर मेने ट्रेस्ट के लिए रग दीज ताकि बाद में बाल उल्जी नहीं दो घंटे अपने बालों पर रखिए और इसके बाद हैर वास कर देजिए आप इसमें अगर आपको बाल लगते हैं मेंदी लगाने के बाद तो इसमें थोड़ा सा कोकोनट अर्ली एड कर सकती हैं इससे ज्यादा आपको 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 तो कि अपर हां से लगाएंगे तो थोड़ा सा आपको कलर आजाएगा और अपने फेस पर ध्यान दीजिएगा कि ज्यादा स्पॉर्ट अगर लग जाए इसको लगाने पर इसको तुरन साफ कर लेज़ेगा अडर्वाइस कलर आजाएगा बाल को दोने के बाद अच्छे से कंडिशनल करने की जरूरत नहीं है आप शिरम लगा के बालो को सुल जाएगे फिर बताइएगा मुझे कमेंट में कि आपको विसकाइपक कैसा लगा वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही हो दोस्तों तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें थांक्यू सो मच